हेलो फ्रेंट्स वेल्कम तो इस मॉम के चिन आई होब दाट यौला वेल आज मेरी मामा बताने वाली है राजिस्तानी खीर यो कि हम सब को बहुत ज़्यादा पसंद है मामा के हाथ का और वो आप पूरी साथ खाएंगे तो बहुत ज़्यादा जाइकदार लगेगा पर मैं आ और हमारे चानल में आपको थोड़ा प्रहुत कुकिंगी मिलेगा और फ्रॉक भी तो चल यह देखते हैं हम राजिस्तानी स्टैल का खीर बनाएंगे उसके लिए हमने एक कटोरी शक्कल लिया है हमने छोटी इसी कटोरी में एक कटोरी बासमती चावल लेके इसको आदा घं राम चिरॉंजी और पिस्ता और यह केसर है तो चलिए देखते हैं कैसा बता है हमने तीन लीटर दूद लिया था जिसे हम पका के डेड़ लेटर कर दिया है यह दूद हमारा गाढ़ा हो गया है इस कढ़ाई में इस पतिले में हमने एक चमच भर के घी डा रहे थे अब इस घी में यह चावल दोलेवे चावल अब फूलेवे चावल इसमें डालेंगे यह राजिस्थाने स्टैल का खीर है इसको हलका सा हलका सा ब्राउन कर रहेंगी चावल को यह दम रबडी स्टैल में बनता है बहुत जाकेदार बहुत मज़े का बनता है इसमें हम भी इसलिए डालते हैं कि चावल को हलका सा भूलो खीर में सूंधा पन आ जाता है राजिस्थान में तो मत्टी के हांडी में बना लकडी के चूले पर बना इसलिए जाकेदार है हम बना रहे हैं हलका सा भी डालके इसको हलका सा भूलेंगे ये चावल हमारा भून चुका अब इसे अच्छी खुसबू आ रही है सोंधी सोंधी अब इसमें हम डालेंगे पूरा धाई लीटर की तूर मलाई के साथ इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ऐसे मीडियम आज पर अभी पकाएंगे जब खीर में खौलने लगी दा तो इसको दीमी आज पर पकाएंगे के छなख को दें कि स्वें कुर्ण की को कहओं जाए इसल्टू फंधम हें आपक्तवश को कि सछाें यह बन जाए अब इससे इतम सिंफ पर देंगें इसको छोड़े और फोए इसधम आपक चलाते रहेंगे इस इत Yes OK करें इसमें कम से कम आधर उंटार लगेगा की मियांट परति तब ये रबड़ी जैसा बनके तयार हो गया कि येशे हमारा गाड़ा ही हो रहे है अब इसमें हम अम सब्कश्का करनेकी इस नुद्य किर डाल चुके हैं बाकी खीर रेडी होने के बाद दालें यह हमारा खीर रेडी हो चुका है रबडी इस्टायर राजिस्थानी खीर अब हम इसमें डाल रहे हैं इलाइची पॉर्डर इस अच्छे से मिक्स करेंगे यह ठंडा करके प्रिज में रखके खाईए लगेगा कि र आँछ कर दाइंगे हमारी अलीजय को अ आड़ को झाल मीरी मामें मुझे देग मैं मुझे रखे दिया है और अगर आप इस खीर को नॉर्मिल खांगे तो भी अच्छा लगे गाउनि गौफी सैरे करें कुल्लख कोượ बहुत अदर जाइकेदार बना है मैंने मामा से बोला था कि आप इसको फ्मीज में रख दिये जागा फिर मैं आपको सबको जाइका बताऊंगी क्योंकि मुझे ऐसे बहुत अच्छा लगता है तो आपको उसक्रीन को ज़रूर ट्राइ करिएगा like and subscribe to my YouTube channel which is Aliza's mom kitchen bye